रहा था पुराना वाला जो मैंने स्टार्टिंग में आपको गुनगुनाया, हो सकता है मुझसे नहीं बना होगा, मेरा मन किया मैंने किया, आपको पसंद आया तो सुनो, ना पसंद आया तो कान में लकड़ी डाल लो। आज जो क्लास होने वाली है ना बहुत अलग होने वाली है, क्योंकि आज मैं पिछले दो नहीं तीन साल मान लो, तीन साल में मैं चैन सुकून से अपना सौ परसेंट तो नहीं नब्बे परसेंट दूंगा इस क्लास में, समझ रहे हो। अब तक हमारी क्लासों में सिर्फ आपको मेरी जो मतलब क्षमता है जो मैं दे सकता था आपको सिर्फ बीस परसेंट मिलता था। उसका रीजन था हड़बड़ी हड़बड़ी हड़बड़ी, इतनी क्लासें इतनी क्लासें, गड़बड़ गड़बड़ हड़बड़ हड़बड़ की मतलब अंदर से अगर इंसान खुद संतुष्ट नहीं किसी चीज़ से तो अगले को क्या दे सकता है, है ना। तो आज की बहुत बेहतरीन क्लास होने वाली है, समझ रहे हो। ये वीडियो नंबर तीन है आपका प्रीमियम क्लास का, रेगुलर क्लास का, और इसे आपको पूरा एंड तक देखना है, बिल्कुल छोड़ के नहीं जाना है। हम अपडेट कर रहे हैं आगे, जो पहले वीडियोज थे पुराने उन्हें अपडेट कर रहे हैं बहुत बेहतरीन क्वालिटी में, ठीक है। तो जिनको मैथ सीखना है उनके लिए बिल्कुल चांदी है ये। <clears throat> क्या क्या पढ़ना है सारे पॉइंट्स यहाँ पे पहले से क्लियर हैं। इन्हीं पॉइंट के आसपास पढ़ाई होगी। पॉइंट आपको दिख रहे हैं ना सारे इधर साइड में दिख रहा ना भैया, और सब कुछ पहले से एकदम पारदर्शी तरीके से आपको दिखा दिया गया है। इसमें आप पढ़ेंगे नंबर पैटर्न, सबसे बड़ा जो हाईलाइटेड पॉइंट है पैटर्न पढ़ेंगे, और what comes next, shape, number counting, mirror halves, roll and slide and practice question. ये सब मैं हिंदी में पढ़ाऊंगा क्योंकि मुझे इंग्लिश खुद नहीं आती है। ये तो मैं लिखा हूं मजबूरी में इंग्लिश, टेंशन नहीं लेने का क्योंकि हमारी जनता जो है ना वो सब हिंदी वाली है। चलो पहला क्या कह रहा है क्वेश्चन में, ध्यान से देखना, देखना मगर प्यार से, और हाँ देखना ही मगर प्यार से मगर पूरा। यहाँ पे देखो मेरे भाई लिखा है तीन पाँच सात और नौ फिर ग्यारह। कह रहा मैं खाली जगह भरिए, मतलब इस पे आप जो है ना कुछ फिल करो, क्या होगा। सिंपल सा ये क्लास थर्ड ग्रेड की मैथ है, कक्षा तीन की मान लो, ठीक है, मान लो वही है। तो अब कक्षा तीन के बच्चे को और ज़्यादा क्या पढ़ाया जाए, मान के चलते हैं कि आपको मैथ नहीं आती, नहीं आती तो कोई बुराई नहीं, आप नहीं सीखते हो इसमें बुराई है, ठीक है। चलिए मेरे भाई यहाँ पे ध्यान समझो, तीन से बाद पाँच है ना, पाँच के बाद सात है। अगर आप देखो तो ये दो दो के जुड़ने के बाद आया है, बोलो आया कि नहीं। तीन के बाद ये पाँच आया कब, जब इसमें दो जुड़ा, फिर इसमें जब दो जुड़ा तो ये सात आया, बोलो हुआ ना। तो भैया जब इसमें दो जुड़ेगा तो क्या आएगा, हाँ सात के बाद जब दो जुड़ेगा तो क्या आएगा, यहाँ नौ आएगा ना, बोलो नौ आएगा ना। ये पैटर्न क्वेश्चन जो था थोड़ा गलत लिखा गया था, ये नौ यहाँ पे लिख भी दिया गया था, ये गलत था, ये नहीं रहना चाहिए था यहाँ पे, ठीक है। तो ये नौ और ये फिर ग्यारह, बात समझ में आ गई ना आपको? तो ये पैटर्न समझ में आया, यहाँ पे नौ कैसे आया? इनमें सब में क्या है, दो दो का डिफरेंस है, दो दो प्लस होकर के नेक्स्ट नंबर आया है। इसे कहते हैं नंबर पैटर्न। याद रखिए, रीजनिंग का शुरुआत यहीं से होता है, जो जाकर के आप ssc में, बैंक में और कोई भी Competitive एग्जाम में रीजनिंग पढ़ते हो ना, रीजनिंग का जन्म यहीं से होता है, समझ रहे हो? बीज यहीं से बोया जाता है रीजनिंग का। तो देखो चलो आगे बढ़े, ठीक है, <clears throat> ये हो जाएगा। अगले में क्या फिल करोगे जरा मुझे कमेंट करके बताओ फट से। और अगर आप इसे एप्लीकेशन में देख पा रहे हो ना तो फट से कॉपी में आंसर नोट करो। पहले क्या आएगा देखो भाई, ये 59 है ना, 59 से ये क्या हो गया, आ, कितना बढ़ा? अरे भैया कम हो गया बाबू, चार, कितना माइनस चार हो गया ना, चार माइनस हो गया ना, इसको अलग कलर में करो तो चार माइनस हो गया ये। अच्छा फिर ए में से चार माइनस करोगे तो क्या आएगा भाई? सिंपल सी बात है, में चार माइनस करोगे 51 आएगा। बोलो आएगा कि नहीं आएगा ना? यानी इसमें क्या भरेंगे 51। अगला क्या है, अगला क्या भैया? अ, अगला है 47। कैसे? 51 से जब आप 4 सब्ट्रैक्ट करोगे, 4 सब्ट्रैक्ट करोगे तो यही आएगा, घटा के देख लो। अच्छा इसका नेक्स्ट नंबर क्या आएगा यहाँ पे मुझे कमेंट करके बताओ फट से, और फिर नेक्स्ट क्या आएगा गेस करो जल्दी। हो सकता है इसके कुछ पार्ट्स यूट्यूब पर भी आप देख पा रहे हो, हो सकता है आप भाग्यशाली हो। चलो आगे बढ़े। नेक्स्ट इसमें देखो भैया बाबू 14 है, फिर 17 है, फिर 18 है। इनकी अगर स्थिति देखो तो 14 में जब 3 जुड़ा तो 17 आया, और 17 में मेरे भाई जब 1 जुड़ा बाबू तो कितना आया, 18 आया। आप यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूजन में जा रहे होंगे, नहीं कंफ्यूजन में नहीं जाना है। पहले 3 जुड़ा था, फिर 1 जुड़ा था ना, फिर इसमें 3 जुड़ेगा। 18 में 3 जोड़ोगे 21 आएगा, बोलो हाँ यस आएगा ना। 18 में 3 जोड़ोगे 21 आएगा ना, 21 आएगा। ये 21 है याद रखना। इसमें अब सिर्फ एक जोड़ो, अगर पैटर्न बन रहा है तो ठीक है, नहीं बन रहा तो फिर ये गलत है। देखते चलो, पहले 3 जुड़ा 17 हुआ, फिर 1 जुड़ा 18 हुआ, फिर उस हिसाब से 3 जुड़ना चाहिए, 21 आया, फिर 1 जुड़ेगा, फिर 22। ठीक है, जो भी आ रहा है मुझे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे क्या हो रहा है, 2 कम हो रहा है, और फिर यहाँ क्या हो रहा है, फिर 2 कम हो रहा है। तो ये बताओ क्या इसमें कोई पैटर्न बन रहा है? बोलो। 3 बढ़ा, 1 बढ़ा, फिर 2 कम हुआ, फिर 2 कम हुआ, क्या कोई पैटर्न बना? बताओ कोई पैटर्न बना क्या इसमें? नहीं बना ना, कोई पैटर्न नहीं बना। अच्छा अगले में बताओ इसमें क्या आएगा, एक बार गेस करो। हाँ कमेंट में सबका देख रहा हूँ, परेशान ना रहो, कमेंट के लिए हैरान ना रहो। चलो देखो क्या आएगा इसमें अगले में, बिल्कुल वेरी गुड। चलो भैया जो भी है आपके सामने है, इसमें देखो ग्यारह बढ़ रहा है, प्लस इलेवन। बाबू उन्नीस में जब इलेवन ऐड करोगे तो क्या आएगा, थर्टी आएगा। इसमें फिर इलेवन प्लस हो रहा है तो फिर फोर्टी वन आया। और फिर जब इलेवन प्लस करोगे आप, हाँ, तो फिफ्टी टू आएगा। क्या आएगा मेरे भैया, क्या आएगा मेरे बाबू, फिफ्टी टू। और इसमें फिफ्टी टू में जब आप फिर से इलेवन प्लस करोगे, यहाँ देखो इलेवन प्लस करोगे तो बावन दस बासठ और एक तिरसठ, ग्यारह हो रहा है। इसमें फिर ग्यारह जुड़ रहा है। बोलो सही जा रहा है कि नहीं? तो ये क्या होगा, फिफ्टी टू। जिनको ना समझ में आया कमेंट करो, बिल्कुल टेंशन ना लो, मैं आज बहुत प्यार से पढ़ाऊंगा। जिनको सीखना आज इस क्लास को सिर्फ वही देखेंगे, जिनको नहीं सीखना वो भाग जाएंगे। इसका पीडीएफ PVRstudy के ऑफिशियल टेलीग्राम पे मैं भेज दूंगा, टेंशन नहीं लेने का। चलो आगे, अगला कह रहा है व्हाट कम्स नेक्स्ट। देखो हिंदी मुझे आती, इंग्लिश मुझे नहीं आती है, लेकिन मैं इंग्लिश इसलिए लिखा हूँ क्योंकि हमारे जो श्रोता हैं कुछ हिंदी भाषी राज्य से नहीं हैं, तो उनको आना चाहिए समझ में मेरी भाषा, इसलिए लिखा है, ठीक है। बाकी मैं हिंदी में सब पढ़ाऊंगा, मुझे इंग्लिश खुद नहीं आती है। चलो अगला क्या आएगा भाई, देखो डे नाइट, डे भैया दिन है, फिर रात हुई, फिर दिन है, फिर क्या होगा, है, फिर बिहान हो जाएगा, फिर रात होगी ना। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, नाइट। हम लोग बिहान बोलते थे पहले, छोटे थे। अगले दिन जो आएगा क्या बोलते थे, बिहान। काल जो बीतेगा, बिहान मतलब जो आएगा, ठीक। फिर नाइट के बाद क्या आएगा, डे। सिंपल सा है, सबको पता है, डेज हो गया, डे रहेगा। मंडे के बाद क्या है, ट्यूसडे। ट्यूसडे के बाद वेडनेसडे। अच्छा वेडनेसडे के बाद क्या आएगा, अरे भैया सोमवार, मंगलवार, बुधवार। बुधवार के बाद क्या, बृहस्पतिवार, थर्सडे, टी एच आई होगा ना, थर्सडे। फिर फ्राइडे, फ्राइडे मतलब शुक्रवार। कुछ लोग शायद इसी को जुम्मा उम्मा बोलते हैं ना, क्यों सही बोल रहा हूँ ना, वो कुछ और लैंग्वेज होती शायद, जो भी। चलो जनवरी के बाद फरवरी, मार्च, मार्च के बाद क्या आता है, अप्रैल। इसमें क्या भरेंगे और इसमें दोनों बताना, पक्का कर लोगे ना, बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का मेरे भैया बाबू। चलो आगे बढ़ो, अठारह उन्नीस बीस, बीस के बाद इक्कीस आएगा, इक्कीस के बाद क्या आएगा आप बताओ, और फिर इसमें बताओ, सभी कर लोगे ना, बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का, आगे बढ़ो खटाखट। निम्नलिखित आकृतियों के नाम बताइए। भैया हो बचपन से सीखे हो बाबू, एकदम शुरू से सीखे हो, इतना बड़ा पिल्ला भर के थे तभी से यही सीख रहे हो, अब तक नाम नहीं आया क्या? आता है ना। आज बड़ा मजेदार मजेदार चीज दिखाऊंगा, आज भी देखो तो भी क्या क्या देखने को मिलेगा आपको। ऐसे देखते चलो, आज बहुत कुछ देखने को मिलेगा, अच्छा अच्छा चीज देखने को मिलेगा, बस देखते रहो मेरे साथ। चलो पहले उस पर आ जाओ।
कहाँ गया ये? देखो सबसे पहले जो फिगर यहाँ पे आपको दिख रहा है भैया बबुआ, देखो इसे बोलते हैं वर्ग। क्या बोलते हैं? वर्ग। इंग्लिश में इसे स्क्वायर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्क्वायर। ये वृत्त है, ये गोला नहीं, याद रखना, अभी गोला आगे दिखाऊंगा। ये क्या है? वृत्त है, जिसे इंग्लिश में सर्कल बोलते हैं। क्या बोलते हैं भैया? सर्कल। ये मैथमेटिक मैथमेटिकल मतलब फिगर है, इनके बहुत प्रयोग होते हैं आगे। आ, इनको क्या बोलते हैं? आयत। आयत मीन्स रेक्टेंगल। क्या बोलते हैं भैया? रेक्टेंगल। इनकी बहुत सारी खासियत होती है, जैसे वृत्त में एक ही केंद्र पाया जाता है, ओनली वन सेंटर। वृत्त में अनंत त्रिज्याएं खींची जा सकती हैं। वृत्त के केंद्र से होते हुए परिधि को जोड़ने वाली रेखा व्यास कहलाती है। बहुत बड़ी कहानी है इनकी, गंदी अच्छी सब पूरा चिट्ठा खोल के रख देंगे जब आगे पढ़ोगे तो। अभी सब्र करो। चलो आ, नंबर काउंटिंग, इनको भी देख लो, इनको क्या छोड़ दे रहे हो। इनका नाम त्रिभुज है। क्या नाम है? त्रिभुज नाम है इनका। इनको इंग्लिशिया में ट्रायंगल कहा थे हो, T R I A N G L E. हो सकता है मेरी इंग्लिश की स्पेलिंग थोड़ा बाई मिस्टेक हो जाए, लेकिन हिंदी सही है। चलो क्या है ट्रायंगल। नंबर काउंटिंग, अब बताओ आप पढ़ लिख रहे हो काहे लिए? नौकरी वोकरी मिलेगी, नौकरी के बाद छोकरी मिलेगी, छोकरा मिलेगा, लड़का बच्चा पैदा होगा तो उसको पढ़ाना पड़ेगा ना, पढ़ाना पड़ेगा ना, हाँ तो कर्तव्य है ना ये। तो अगर आपको खुद नहीं आएगा तो क्या कहेगा, मम्मी तो बन गई लेकिन मैं तो पढ़ाई सब ना है, समझ रहे हो? तो इसलिए पढ़ लीजिए ईमानदारी से। अब नंबर काउंटिंग कैसे, ट्वेंटी में क्या ऐड करें कि ट्वेंटी थ्री हो जाए। टेक्नोलॉजी देखो बहुत आगे बढ़ गई है, बहुत मज़ा आ रहा है आज इस क्लास को पढ़ाने में इस बोर्ड पर, नहीं तो बहुत लीपना पोतना पड़ता था। दिखाऊंगा कहानी भी। ट्वेंटी में हम कितना ऐड करेंगे ट्वेंटी थ्री हो जाए, इसको निकालने का एक तरीका बता दे रहा हूँ, आप बड़े हो गए हो। आ, हम्म तरीका बता दूँ, रुको एक तरीका बता देता हूँ, इसको बता फिर इसी पे आ जाऊँगा, टेंशन नहीं लो। चलो आओ, क्वेश्चन ये है कि ट्वेंटी में क्या ऐड करें कि ट्वेंटी थ्री हो जाए। हम्म ये क्वेश्चन है ना। हम मान लेते हैं कि इसमें ए ऐड करें, ठीक है भैया, कुछ भी मान लेते हैं। तो ए को ऐसे छोड़ करके और ट्वेंटी थ्री को उधर वैसे लिख करके इन फलानी काकी को ना उधर भेज देंगे ऐसे, और जब इधर चली जाएंगी तो अपना जुलम दिखाएंगी, ये इधर में से घट जाएंगी, बस हो गया।
कितना आ गया? थ्री ना। समझ में आ गया सभी को? तो इस तरीके के जो नंबर होते हैं, अब मैं सब नहीं कराऊंगा उधर साइड में, डायरेक्ट आंसर लिख दूंगा, आप समझ जाना कैसे हुआ है। इस पे कोई भी एक अननोन नंबर मान लेते हैं, मान लो इस पे आप कुछ भी मान लो भैया, जैसे कहा जाए कि चालीस में कितना जोड़ दें कि सत्तर हो जाए, हम मान लिए यक्स, हाँ यक्स मान लिए तो क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ, जो होना था वही हुआ। तो यक्स बराबर सत्तर, ये चालीस उधर गया, तो यक्स का मान कितना आएगा वो तीस। समझ में आया? आगे बढ़े, कोई दिक्कत परेशानी हैरानी नहीं ना? चलो हम लोग पेज नंबर कहाँ थे? तीन उन पे ना। तो ऐसे ये क्या हो जाएगा भैया? तीन हो जाएगा बाबू। फोर्टी एट में क्या ऐड करें कि फिफ्टी नाइन हो जाए? देखो सिंपल सा है, अगर हम फोर्टी एट में टेन ऐड करते दस तो फिफ्टी एट होता, लेकिन ये एक कदम और आगे है, यानी इलेवन जोड़ा गया है। ट्वेंटी सेवन में क्या जोड़ें कि थर्टी टू हो जाए? सिंपल सा है, इसमें से इसको घटा दो चचा, तो थर्टी टू से जब ट्वेंटी सेवन घटाओगे ना बाबू तो दो और तीन पाँच हो जाएगा बस। फोर्टी नाइन से क्या घटा दें कि थर्टी टू हो जाए? बहुत आसान है यार। हम्म, इसमें से क्या घटा दें कि ये हो जाए, बिना किसी दिमाग के कर लो। अगर आप इसमें फोर्टी नाइन से उन्नीस घटाओगे, उन्नीस घटाओगे तो क्या आएगा? तीस आएगा ना, क्योंकि तीस दस चालीस दस उनचास ना, उन्नीस घटाओगे तो तीस आएगा, लेकिन हमें बत्तीस लेना है तो मतलब सत्रह घटाओ, क्या घटाओगे? सत्रह। सही जा रहा है ना? अच्छा इसे भी आएगा का? लो बोलो, आ रहा है कि नहीं आ रहा है ना? बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का, बस क्लास को एंड तक देखना अगर मैथ सीखना है। अगर आज आपने इसमें से नहीं सीखा तो याद रखना कभी कहीं से नहीं सीखोगे। मैं नहीं कह रहा सीख नहीं पाओगे, लेकिन नहीं सीखोगे, मैं ये बोल रहा हूँ। क्योंकि ना कुछ करने की कुछ मतलब एक चाहत होती है अंदर से, एक दिल होता है। डॉक्टर भी एक इन, बहुत बड़ा डॉक्टर हो, एक मरीज को जिंदा कर सकता है, वो आधा मरा हो फिर भी, लेकिन उसके अंदर भी थोड़ा सांसें चलती रहनी चाहिए तभी कर सकता है, मर जाएगा एकदम से नहीं कर सकता है। समझ रहे हो ना? तो वैसे आपके अंदर जो सीखने वाली इच्छा है ना, अगर वो थोड़ा भी उसका सोसा चल रहा है तो मैं आपको मैथ सिखा सकता हूँ, लेकिन एकदम से मर चुकी है वो इच्छा तो फिर नहीं। और मुझे उम्मीद है कि अगर आप PVRstudy ऐप के सब्सक्रिप्शन वाले कोर्स में आए हैं तो आपकी इच्छा सिर्फ सोसा ही नहीं चल रहा है, पूरा जवान हो चुकी है एकदम। समझ रहे हो? तो पक्का सीख जाओगे। चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट।
ठीक है, इसका पीडीएफ PVR Study के Telegram channel पर भेज दिया जाएगा, ठीक है भैया। अगला मेक पैटर्न, ए भाई मिटाना नहीं था वो राजा। मेक पैटर्न कैसे बनेगा ये? एप्पल, बुक और पेन और फ्लावर, इनको लेकर के क्या करना है आपको, पैटर्न बनाना है। तो पैटर्न बना लोगे? हाँ बना लोगे ना, यानी इस वर्ड को प्रयोग करके कोई भी पैटर्न बनाना है तो कैसे भी करके बना लोगे, नहीं बना पाओगे? हम्म जैसे मान लो, जैसे अभी नंबर वाला मैं दिया था ना, वैसे बन जाएगा कि नहीं? नहीं बनेगा तो मुझे बताना, थोड़ा सा रीजनिंग का कॉन्सेप्ट है इसमें, बना लेना। अभी लास्ट में इसको बता देंगे अगर नहीं कर पाओगे तो। पैटर्न बनाना है, पेन को लेकर के बना लेना, हाँ, बुक को लेकर के, फ्लावर को लेकर के, अब बहुत सारी चीज़ें होंगी आपके पास, बना लेना, ठीक है। अब देखो भैया गजब का दिख रहा है यहाँ पे ना, लेकिन यहाँ पे सिर्फ पढ़ाई वाला चीज़ देखना, बाकी कुछ और मत देखना एक्स्ट्रा, अगर कहीं से दिख गया भूल चूक से तो। देखो ये क्या है, ये बाल है, ये क्या है, बॉक्स है, डिब्बा है, ये पेंसिल है, ये बुक है और ये अपना PVR Study है, दिख रहा है ना। अब बाल के बगल ये क्या है ये तो कहने की जरूरत नहीं, तुम्हें खुद ही दिख रहा है, तुम इतने समझदार हो। तो इसको मैं काहे को लगाया हूँ, रोल और स्लाइड, इसका मतलब जानते हो, फिसलने और सरकने वाली वस्तुएं। आपने देखा होगा आजकल जो लोग शहरों में रहते हैं, दिल्ली या मुंबई वगैरह, मेट्रो में देखे होंगे, मेट्रो गेट कैसे खुलता है, ऐसे स्लाइड होता है ना। या बड़े बड़े जो या छोटे मोटे ऑफिसों में भी आजकल स्लाइड वाले गेट लगने लगे हैं। हम्म? तो क्या होता है, स्लाइड होता है ऐसे। जैसे एग्जांपल के लिए अगर मैं ये मोबाइल लिया और मैं मोबाइल को क्या करूं, रोल होगा स्लाइड होगा, अगर मैं इसको फेंका तो क्या होगा, ये ऐसे तो ऐसे घूमता जाएगा नहीं, ये ऐसे जाएगा, मतलब इस क्या हो रहा है, स्लाइड हो रहा है। रोल का मतलब जैसे मान लो कि मैंने ये बॉटल लिया, तो ये रोल और स्लाइड दोनों हो सकता है। पहले फिजिकली सीख लीजिए, फिर ये तो बताऊंगा ही। यानी अगर मैं इसको ऐसे फेंका, रुको कस लेता हूँ, नहीं बिक जाएगा, गिर तो नहीं रहा, पानी नहीं गिरेगा, चलो उतना अच्छा है ये। अगर मैं इसको ऐसे फेंका तो क्या होगा, ये रोल होगा, ऐसे ढनकता जाएगा ना, ऐसे मैं गिराऊंगा नहीं, नहीं तो आगे सिस्टम फूट जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं अगर इसको ऐसे घसीट दिया तीस से तो क्या होगा, ये स्लाइड होगा, समझ गए। अगर मैं इस बॉटल को ऐसे खिसका रहा हूँ तो ये स्लाइड हो रहा है ऐसे, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको ऐसे रख के ऐसे लुढ़का रहा हूँ तो ये रोल हो रहा है, समझ रहे हो। एक सिक्का होता है ना, सिक्का देखो पाँच रुपये दस रुपये, अरे सिक्का जिसका गोलगप्पा मिलता है, उसको अगर हम ऐसे फेंकते हैं तो स्लाइड भी हो सकता है, रोल भी हो सकता है, है ना। तो ये बताओ, ये बाल, बाल जो देख रहे हो ना, बाल, ये रोल हो सकता है एक स्लाइड, बताओ क्या हो सकता है? रोल हो सकता है, स्लाइड हो सकता है। ए यार सब नहीं मिटाना था भाई, हाँ।
देखो भैया ये रोल तो कहीं से हो ही नहीं सकता है बाल, बताओ इसमें क्या रोल होगा? इसको घसीट सकते हो, ऐसे फेंकोगे तो क्या होगा ये, मतलब एक प्रकार से स्लाइड हो सकता है, रोल नहीं हो सकता है, ठीक है, समझ रहे हो? और बाकी ये फोटो काहे को लगी है, ये इसी के साथ में थी, ठीक है, इसका कोई यूज नहीं है, केवल देख रही हाँ मेरा बाल लगाए हैं, चुरा के तो नहीं लाए। और आप लोग इसको देख रहे हो, बाल तो कोनो देखा नहीं होगा, इसमें क्या लगा है ये नहीं देखा होगा, ये जरूर देखा होगा, सही बोल रहा हूँ ना, मैं भी देखा हूँ तभी तुम्हें दिखा रहा हूँ। चलो देखो अगला क्या डिब्बा, इसमें क्या है, देखो हर चीज़ का मतलब सही रास्ते में सोचना, मतलब सही तरीके से। ये क्या कर सकता है, रोल या स्लाइड, कमेंट करो बताओ। ये डिब्बा रोल कर सकता है या स्लाइड कर सकता है? अच्छा एक बॉल यानी गेंद, गेंद रोल कर सकती है स्लाइड? मेरी बातों को आप समझ पा रहे होंगे, है ना। पेंसिल क्या कर सकती है, रोल की स्लाइड? भैया पेंसिल इतनी पतली है कभी भी स्लाइड तो कर ही नहीं सकती है। ये पेन है कभी स्लाइड करेगी ये? कभी मैं इसको फेंकूं तो क्या ऐसे जाएगी घर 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 ऐसे ऐसे नहीं जाएगी ना, ये फेंकने के बाद ये पट तुरंत गिरेगी, यानी हमेशा ये क्या करेगी, रोल ही करेगी, ऐसे रोल ही करेगी हमेशा, ये स्लाइड नहीं करेगी, है ना। तो बुक क्या होगी, बुक रोल करेगी स्लाइड? अगर मैंने कोई किताब ऐसे फेंका ऐसे फिसलाया तो क्या होगा, वो भी स्लाइड ही करेगी, रोल नहीं करेगी अधिकतर अवस्था में, ठीक है। अब ऐसे फेंक दो नाचते हुए चली जाए तो एक आध बार चाहे घूम जाए, बाकी नहीं। तो समझ गए। हाँ एक बहुत अच्छी चीज़, अगर PVR Study का ये लोगो है, अगर इसको मैं फिजिकली आपको दिखा पाता निकाल के बाहर, एकदम गोला है ना ये, अगर इसको फेंकूंगा तो क्या होगा, वैसे जिस रूप में आपको दिख रहा है स्लाइड ही करेगा अगर ऐसे है, लेकिन अगर एक गोला रूप में तो क्या करेगा, रोल करेगा। गोला का मतलब देख लो पहले, एक मिनट रुक जाओ। जैसे देखो ये इसमें दिख रहा है ना सबको, ये चीज क्या है, दिख रहा है गोला? भैया ये कभी भी स्लाइड नहीं करेगा, हमेशा रोल करेगा ये। यार ये तो लोचा हो जा रहा है, रुको एक मिनट दिखाता हूँ यार, गोला देखना फिर हटा दूंगा। चलो अब गोला दिख रहा है क्लियर, गोला दिख रहा है ना, बाकी चीजें अभी दिखा दूंगा, टेंशन नहीं लेने का है। ये गोला देख पा रहे हो, एकदम गोला गोला ना ये, अब तो दिख रहा है ना, नहीं दिख रहा है, रुको ना, रुको लो, ए रुक जा एक मिनट, दिखाने दे भैया, दिखाने दे राजा, इधर जा तुम, चल अब आओ, चल देखो, अब देखो, देख लिए, ये रोल करेगा कि स्लाइड करेगा? भैया ये तो खोपड़ी भर का हो गया इतना बड़ा। ये क्या इसे फिसलता जाएगा क्या? इसको कहीं भी अगर लुढ़काओगे इस तरह की वस्तु, जैसे बलून हो गया या फुटबॉल हो गया, तो वो ऐसा ढनकता हुआ जाएगा ना, मतलब रोल करता हुआ, समझ गए ना? हाँ आगे बढ़े, चल भैया तुम अपने असली अवतार में आ जाओ, सब लोगों को जगह दो अपनी अपनी जगह, तुम इधर आ। चलो आगे बढ़े, कोई दिक्कत परेशानी किसी को नहीं ना? ठीक है, अभी इस पेज पे आएंगे तो इसके बारे में भी समझाएंगे, यहाँ पर क्या करना था वो भी बताएंगे, टेंशन नहीं लो। ये कट गया थोड़ा सा।
ए तुम हट जा, चलो चलो। इस पे एक मैं और फिगर बनाया था, वो मिट गया गलती से। आप बताओ मुझे क्या है ये, क्या बोलते हैं इस फिगर को, बता लोगे ना सभी? ठीक है, आओ पीछे आते हैं जहाँ पे थे हम लोग। तो ये चीज़ तो हो चुका था और ये आप समझ गए, रोल और स्लाइड समझ गए। इस तरह के आप कम से कम 10-10 एग्जाम्पल सोचोगे कि कौन सी वस्तुएं हैं जो रोल कर सकती हैं, कौन सी वस्तुएं हैं जो स्लाइड कर सकती हैं। ठीक है, अब इन आकृतियों के नाम लिखना है। क्या करना है भैया? इनका नामकरण करना है। बताओ कर लोगे ना? ये गोला आपको नहीं दिख रहा, अभी इसको हम दूसरे कलर में करके दिखा देंगे। अभी यहाँ जो जो दिख रहा है उसको देख लीजिए। ये क्या है, इसके नाम में क्या लिखोगे? ये वृत्ताकार है, आप कह सकते हो वृत्ताकार है। क्या है ये? ये वृत्ताकार गोल है जो लोगो है PVR Study का। ये क्या है, इसको कोई बताएगा एनीवन? क्या है? नहीं दिख रहा है तुम्हें? नहीं दिख रहा है? देखो देखो अब बताओ। ए बड़ा हो जा, बड़ा हो जा भैया, बड़ा हो जा बाबू। अब देखो दिखा क्या है ये? ये तो कह रहा बक्सा है भाभी जी का ये ना, लग रहा है ऐसा ना। <coughs> इसको क्या बोलते जानते हो? ये है भैया घनाभ। क्या है बाबू? ये घनाभ है, जिसे इंग्लिश में क्यूबाइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्यूबाइड बोलते हैं, क्यूबाइड ही बोलते हैं। हाँ, क्यूब, क्यूबाइड। क्यूब क्या होता है जानते हो? क्यूब को घन बोलते हैं। घन में क्या है, उसमें चारों साइड बराबर होती हैं। ये आपको दिख रहा होगा इधर ज्यादा लंबा चौड़ा जा रहा, नीचे कम है ना। यानी जो आयत होता है, आयत मतलब रेक्टेंगल, रेक्टेंगल से मिलके क्या बनता है जानते हो आप भैया? रेक्टेंगल से मिल करके ये घनाभ बनता है और स्क्वायर से मिल करके घन बनता है। ठीक है, समझ गए आप लोग मेरी बात को? कोई तकलीफ नहीं किसी को? नहीं ना? ए यार ये सब मिट गया इसी में। हिंदी इंग्लिश में इनके क्या करना था, नाम लिखना था। ठीक है भैया, क्या करना था, इनके नाम लिखना था। देखो सब मिट गया, गड़बड़ हो गया, लोचा हो गया ना, पुरानी अवस्था में लौटा दे रहा हूँ। ठीक है, समझ गए तो आगे बढ़े हम लोग। आ, कोई दिक्कत नहीं किसी को? नहीं, आगे बढ़े, चलो ठीक है, हो गया काम। नाम लिखिए, ये हो गया था। किसी को कोई परेशानी है तो मुझे बता देना। नाम लिखिए।
ये क्या था? ये वर्ग है, क्या है? वर्ग है, जिसको इंग्लिश में स्क्वायर बोलते हैं, शायद अभी दिखाई चुका हूँ। ये गोला है, स्फेयर है, इसको मैं आपको थोड़ा सा परिचय करवा देता हूँ। ये क्या है भैया? ये गोला है बाबू, क्या है ये? गोला है। क्या बोलते हैं इसे? गोला, ठीक है। ये क्या है? गोला है, समझ गए ना। स्फेयर, ये गोला आकार का दिख रहा है ना आपको, कोई इसमें दिक्कत परेशानी नहीं ना। इसको क्या बोलते हैं? स्फेयर। ये क्लास थर्ड की मैथ हो रही, इसलिए इतना खेल हो रहा है यहाँ पर। ये मत समझना मुझको तो उल्लू बनाया, उल्लू बनाया, बड़ा मजा आया, ऐसा नहीं है। ऐ मेरे दिल के चैन, चैन आए दिल को दुआ कीजिए बस, और पढ़ते रहिए आगे। कभी कभी ना खुद को बच्चा भी बना लिया करो, क्योंकि बच्चे बने रहने पे जो आराम है ना, वो कहीं है नहीं। चलो आगे बढ़े फिर, सही बोल रहे हैं ना हम? अरे कभी कभी हम सही भी बोलते हैं, ऐसी बात नहीं है। तो ये पेज मुझे उम्मीद है कि हो गया, इसका तो छीछा लेदर हो गया, इसको सही करके मुझे बाद में पीडीएफ में देना पड़ेगा। चलो अभी तो आगे बढ़ जाते हैं। आकृतियों में नाम लिखिए, इसको मुझे लिख ही देना पड़ेगा अभी, नहीं तो बाद में यहाँ पे लोचा हो जाएगा, बाद में करेगा कौन। ये गोला यहाँ लिख दिया, ये भी गड़बड़ हो गया। आ, आकृतियों में क्या करना है, इंग्लिश में, हिंदी इंग्लिश में नाम लिखिए। भाई थोड़ा सा रुकना, इंग्लिश में लिखिए, क्या करना है, लिखिए, ठीक है, डन। आ, मैं इस गोले को मिटाने के लिए ये जुगाड़ लगा सकता हूँ, नहीं तो ये जाता पूरा मिट। अबे वो तब वो तो मिट गया भाई, तुम पढ़ा रहा वैसे पढ़ा रहा। चलो आगे बढ़े। अगला क्या कह रहा है, सप्ताह के प्रथम व अंतिम दिन का नाम लिखिए। इसको तो मुझे लग रहा है हर कोई कर लेगा, क्यों? क्लास थर्ड की मैथ है, लेकिन इतनी तो बुद्धि विकसित हो ही गई है। अगर मैथ सीखना है तो पूरा क्लास को देखना है, इसमें बहुत मजा आएगा, खेल खेल में बहुत कुछ सीखना है। ये मत समझना कि यहाँ ये तो उल्लू बना रहा है, यहाँ बहुत कुछ सीख रहे हो आप। सप्ताह के प्रथम और अंतिम दिन का नाम, तो भैया सप्ताह का प्रथम दिन अलग अलग जगह हमारे हिसाब से शायद लोग अलग अलग हिसाब से शुरू करते हैं। इंडिया में जहाँ तक हम समझते हैं वो सोमवार से शुरू होता है प्रथम दिन, यानी मंडे से ना। क्यों? वर्किंग डे मंडे से ही स्टार्ट होता है, अंतिम दिन संडे। सही बोल रहा हूँ कि नहीं? वैसे आपके क्या विचार हैं जरूर बताना, इस पर थोड़ा असमंजस हो सकता है। कुछ लोगों के कहेंगे कहीं कहीं संडे से शुरू होता है, कहीं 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 मंडे से होता है। जो भी। वर्ष का सबसे छोटा महीना कौन सा है?
बताओ। साल का सबसे छोटा महीना, अरे वही जिसमें युवाओं के स्पेशल त्यौहार आते हैं, चौदह दिन वाले, है ना? वैसे रहते तो इक्कीस दिन है, लेकिन मेन चौदह दिन मनाया जाता है। समझ गए होंगे, काफ़ी लोग तो मुस्कुरा रहे हैं अंदर अंदर, पिछली यादें आ गई, है ना? कुछ लोग रो रहे हैं, हाय तौबा, गड़बड़ हो गया था पिछली बार तो। चलो तो क्या है वो महीना है फरवरी, क्योंकि फरवरी ही सबसे छोटा महीना होता है अट्ठाईस या उनतीस का। अगला, वर्तमान में भारत में कितना राज्य है? भैया बहुत ही अजीब क्वेश्चन है, अच्छा भी है। अभी बड़ा उथल पुथल हुआ था, जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था, उधर अंडमान निकोबार दादर नगर हवेली में वहां कुल क्या बवाल हुआ था पता है आपको? पहले कितने राज्य थे? अट्ठाईस थे ना, हम्म अट्ठाईस ही तो थे। फिर राज्य बढ़ा दिए गए, कुल राज्य कर दिया गया था जम्मू कश्मीर को, है ना? फिर केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। तो अभी हमारी जानकारी के अकॉर्डिंग जो 2022 में है वो क्या है? अट्ठाईस और आठ। हाँ, उधर जो केंद्र शासित प्रदेश थे सात पहले, तो उनको नौ कर दिया गया था। नौ के बाद क्या हुआ, दोनों को जोड़ करके एक बनाया गया, दमन दीव ऐसे कुछ ना, याद है आप लोगों को नहीं? तो कुल मिला के अट्ठाईस आठ है, ठीक है। अट्ठाईस राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। इसमें अगर हमसे कोई भूल चूक हो रही होगी अपडेट में, आप गूगल कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ें क्योंकि जी के जी एस से बहुत दूर रहते हैं, फिलहाल इतनी जानकारी तो रहती है नॉर्मली। चलो अगला, मिरर हाफ्स। इसका मतलब आप समझ रहे हो? इसका मतलब ये है कि एक दूसरे के ऊपर इनको रखें तो पूरा पूरा उसको ढांक लें, कवर कर लें, समझ रहे हो, जकड़ लें, मतलब जैसे कैसे देखो समझो, आ, जैसे ये मेरा हाथ है ना, आपको दिख रहा है? अगर मैं दूसरा हाथ ऐसे लाऊं, कहते हैं ना कहीं कहीं लोग कुछ गलती करते हैं, भैया ताली एक हाथ से नहीं बजती है, दोनों हाथ से बजाना पड़ता है, लेकिन लोग एक हाथ को दोषी सिद्ध कर देते हैं आजकल। आओ पहले मतलब की बात करते हैं। तो अगर हम दोनों हाथ को ऐसे मिलाते हैं ऐसे, तो देखो एक हाथ दूसरे हाथ को पूर्णतः ढक लेता है कि नहीं? क्या मेरे इस हाथ से दूसरे हाथ की तरफ का कुछ दिख रहा है? नहीं दिख रहा है ना? हम्म, नहीं दिख रहा है ना? और अगर आप इधर से देखो तो इधर से भी आपको उधर हाथ का कुछ नहीं दिखेगा, ना अंगूठा दिखेगा, ना उंगली दिखेगी, कुछ नहीं दिखेगा, नहीं दिख रहा है ना? हाँ, तो ये क्या है, इसे कह सकते हैं मिरर हॉप्स। मिरर हॉप्स का मतलब एक दूसरे को पूरा पूरा ढक लेना। लेकिन अगर मैं हाथ एक ऐसा करूं एक ऐसा कर दूं तो, तो क्या पूरा पूरा ढक रहा है? सोचो, ये मैथ है, दिमाग यहीं शुरू करना पड़ेगा। क्लास थर्ड के बच्चे यहाँ सीखते हैं। नहीं ढक रहा है ना? क्यों? इधर उंगली दिख रही ना मेरी, इस हाथ की उंगली देखो उधर साइड दिख रही ना, नहीं ढक रहा है ना? तो अगर ऐसी अवस्था पे हम कहेंगे मिरर हाफ्स नहीं है, लेकिन अगर ऐसा हुआ तो ये मिरर हाफ्स है। समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? हम्म, जैसे अगर ये फोन है, अगर मैं इस फोन को लिया और दूसरे वाले को खपच्चा को इधर से लगा दिया इसे, तो क्या हुआ, ढक लिया इसको कि नहीं बताओ? क्या आपको पीछे वाला फोन दिख रहा है कहीं से?
कहीं से दिख रहा है बताओ नीचे ऊपर। और हाँ इधर से भी देख लो, इसमें क्या पीछे वाला आपको दिख रहा है? एक मिनट, शायद कुछ दिखेगा क्योंकि दूसरा वाला थोड़ा बड़ा है। अगर दिख रहा है तो मिरर हाफ्स नहीं है, और नहीं दिख रहा तो मिरर हाफ्स है। समझ गए ना मेरी बात को कि नहीं? पक्का समझ गए? चलो भैया आगे बढ़े फिर, आओ देखो चलो। तो वैसे इनको अगर ये क्या है, एक त्रिभुज है, अगर इनको आधे से बीच से ऐसे काट दिया जाएगा और काट करके अगर दोनों को एक दूसरे के ऊपर ऐसे रखेंगे तो ढक लेगा, पक्का है, बोलो ढक लेगा ना, तो क्या बनेगा? मिरर हाफ्स बनेगा। लेकिन इसमें इसमें नहीं बनेगा, काहे? देखो इधर का आकार पतला सा है, इधर का मोटा चौड़ा सा है। अगर इसको बीच से काट के मोड़ के ऐसे रखोगे एक पर तो ये पीछे का चौड़ा वाला दिखेगा। समझ गए ना? जो उन लोगों ने हाथ वाला उदाहरण समझा होगा वो इसको समझ जाएंगे, नहीं समझे हो फिलहाल तो कमेंट करके बताना। अगर यूट्यूब पे देख रहे हो, अगर आप इसको प्रीमियम क्लास के अंदर देख रहे हैं तो प्रीमियम क्लास में तो पूरा आपको पैकेज मिलता है, हमारा पर्सनली आपको नंबर मिलता है। अगर आप प्रीमियम क्लास में होंगे स्पेशली हमसे बात कर सकते हैं, तो आप अपनी डाउट इस पर बताइएगा, हम आपको अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके समझा के भेज देंगे। कोई डाउट रह गया तो ठीक है, और थोड़ा वीडियो को बैक करके फिर से देख लीजिएगा, क्लियर हो जाएगा। आगे बढ़ें, नेक्स्ट। ये बताओ इसमें मिरर हाफ्स है या नहीं है? बोलो यस या नो। भैया आओ, ए बाबू सुनो ना, ए में नहीं है, ए में मिरर हाफ्स नहीं है। काहे को? क्योंकि ये यहाँ से काट रहा है, ये यहाँ से काट रहा है। यहाँ पे देखो दूरी कुछ कम है, यहाँ पे कुछ अलग है। तो इसको अगर काट करके ऐसे बीच में ऐसे मोड़ोगे ना तो कभी ढकेगा नहीं एक दूसरे को, यानी ये क्या मिरर हाफ्स नहीं है। और ये भी नहीं है मिरर हाफ्स, काहे को नहीं है? क्योंकि ये भी सीधा सीधा एक दूसरे को नहीं कट कर रहा है। ये मिरर हाफ्स हो सकता था कब? देखो ये मिरर हाफ्स हो सकता था कब? अच्छा ये मतलब है, देखो ये मिरर हाफ्स हो सकता था। ए रुक जा यार भैया, हम्म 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 हम्म। ये मिरर हाफ तब हो सकता था जब ये ऐसे जाता, यानी उधर से एकदम बीचों बीच से काटता, इधर इस पे काटता, तो इसको काट के ऐसे मोड़ सकते थे। समझ में आया ना? लेकिन यहाँ पे थोड़ा बेमानी कर गया ये, इसलिए मिरर हाफ्स नहीं है। ओके डन, कोई डाउट टेंशन तकलीफ नहीं ना भैया? चलो आगे बढ़ें। ये मिरर हाफ्स हो सकता है क्योंकि इसमें देखो इधर का भी आकार वैसे, इधर का भी वैसे है, तो एक दूसरे को कट के ढक ले गए, कोई दिक्कत नहीं। अगला देखो भैया, दिल को तोड़ दिया, यहाँ पे कहते हैं ना दिल मेरा तोड़ दिया उसने, किसने? अरे कोई नहीं तोड़ा, तोड़ दिया होता तो यहाँ बैठे ना होते, अब तक चले गए होते वहाँ जहाँ लोग लास्ट टाइम जाते हैं। फिलहाल हम कुछ नहीं कहेंगे, आप बिल्कुल ना जाओ, ऐसे देखते रहो क्लास में हमारे। चलो ये मिरर हाफ्स है, बना रहा है क्या? नहीं बना रहा है ना, ये नहीं बना रहा है। क्यों? क्योंकि आप पहले सीख गए हो। अगर इसको कट करके एक दूसरे के ऊपर ऐसे रखोगे बीच में से, जिस पे लाइन खींची, इसका मतलब इस पे से काट के उसको रखना एक दूसरे पे, तो इधर का आकार अलग है, इधर का अलग है, कभी नहीं ढकेगा। भैया ये हाथ अगर दोनों अंगुली एक जैसे ना होते आकार, ऐसे ढकता थोड़ी है। अब मैं कहूँ अपने खोपड़ी पर रख लूँ, ऐसे ढकेगा? हाँ ढकेगा। क्या मेरा खोपड़ी दिख रही इधर से? नहीं दिख रही, दिख रही ना? क्यों? क्योंकि ये क्या है, मिरर हाफ नहीं बना रहा है। कुछ लोग कहेंगे अच्छा अगर आगे हम कोई ही लगा दें, एक मिनट रुको, कुछ लोग कहेंगे कि हम हाथी के आगे हिरन का बच्चा खड़ा कर दें, कहाँ मिरर हाफ बनेगा। मान लो ये हो गई किताब, हम्म, और इधर ही मैंने टिबुकिया लगा लिया इसे, अब तो दिख नहीं रहा ना, लेकिन कहोगे मिरर हाफ्स है ये, आप कहोगे है नहीं है। क्यों? क्योंकि इधर से नहीं, दोनों तरफ से नहीं दिखना चाहिए। अगर इधर करूंगा दिखेगी, दिख रही ना इधर से, पीछे वाली बुक दिख रही ना, यानी मिरर हाफ्स नहीं है। समझ में आया? बराबर होना चाहिए एकदम। अगर एक तरफ का खूब बड़ा कर दिया, एक तरफ छोटा, तब भी वो मिरर हाफ नहीं बना रहा है। समझ रहे हो ना? ये माइंड टेस्ट करने के लिए पढ़ाया जा रहा है, जिंदगी में कहीं इसका प्रयोग नहीं होने वाला। ऐसे कहोगे ये का मतलब का चीज़ है। इससे आपका जो खोया सोया हुआ दिमाग है ना, जिसमें जंग लगा है ना, वो थोड़ा थोड़ा प्रेशर पड़ रहा है उस पर सोचने की, और इससे आपकी क्षमता आगे बढ़ेगी सोचने की और पढ़ पाओगे। इसलिए ये छोटेपन में पढ़ाया जाता है, बचपन में। फिलहाल मैं नहीं पढ़ा था, मेरे बचपन में सब नहीं पढ़ाया गया था। ये सी बी एस ई बोर्ड का मैटर है, एन सी ई आर टी का, तब हम लोग जानते नहीं थे इसको। चलो ये क्या है, ये बना रहा है कि नहीं मिरर हाफ्स? ये नहीं बना रहा है, ये बना रहा है। आगे बढ़े फिर नेक्स्ट, इसमें किसी को कोई तकलीफ नहीं ना भैया बाबू? चलो, can you guess these letter from their halves? ए भैया हम बड़ा इंग्लिश मैन नहीं है, कुछ लोग गरिया दिए होंगे, ससुरा इंग्लिश बोल रहा है। नहीं, इंग्लिश नहीं बोल रहा है, हिंदी ही बोल रहा है अपना भाई, क्योंकि इंग्लिश मुझे आता नहीं, तकलीफ और दर्द यही है, थोड़ा बहुत तो आता ही, इतना उल्लू नहीं हूँ। कहने का ये मतलब है कि जो लेटर लिखे हैं ना, ये आधे आधे लेटर हैं। क्या इनका आधा आप पहचान सकते हो? हाँ, तू जो नहीं है तो कुछ भी नहीं है, समझ रहे हो? वैसे कंडीशन है इनकी कुछ, बिना इनके आधे के पूरे नहीं, अधूरे हैं ये। तो जैसे एक एग्जांपल देख लो, मान लो मैंने बी लिखा, बी, हाँ बी, रुको भैया, बी बी बी, ए भैया रुक जाना, मैंने बी लिखा ना। अब अगर इस बी को हम आधा आधा इसे काट दें, समझना, इसको आधा से कट कर देते तो ये क्या बनता है ऐसे, और ऐसे ना, ऐसे बनता ना। और अगर इसको इसका आधा इधर कहीं हम ऐसे बना देते तो ऐसे बनता। इसको भी हम अगर आधे के रूप में लें, यहाँ पर अगर ये थोड़ा सा निकला रहे ऐसे, तो हम कह सकते हैं ये क्या है, ये क्या है भैया, ये बी का आधा हो सकता है, ये दोनों बी का आधा ना। तो वैसे ये किसका है, ये ए का आधा है, ए का ही है, कुछ और है भाई, ए का ही है, लगभग बन रहा है ना, ठीक है।
ये सी का आधा है। अगर यहाँ तक आप देखो, इसको ऐसे घुमाओ, थोड़ा सा कम सही बना था, बाकी सी का आधा था, ठीक है। ये एच का हाफ था और ये के का था। बोलो सही लिखा मैंने? किसी को एनी तकलीफ, एनी दुख दर्द नहीं ना? अगला क्या है? Counting in tens and counting in fifty, यानी इसमें दस दस के अंतराल पे गिरना है, गिनना है, काउंट करना, और पचास पचास के अंतराल पे काउंट करना है। चल भैया, दस के बाद बीस आया, फिर क्या होगा? तीस, चालीस, पचास, साठ, ऐसे गिनते चले जाओ। इसमें पचास पचास के अंतराल पे, पचास के बाद सौ, फिर डेढ़ सौ, फिर क्या आएगा? दो सौ, फिर दो सौ पचास, फिर तीन सौ, फिर तीन सौ पचास। देखो ये क्लास थर्ड लेवल का मैथ है, कक्षा तीन का, इसलिए इतना आसान लग रहा है, नहीं कहोगे क्या हो रहा है। अगर आपको ये सब आ रहा है ना तो आप कक्षा छः से शुरू करिए, छः सात आठ आपको पढ़ना है मेन। जिनको कम समय में अच्छे से पढ़ना है वो छः सात आठ पढ़ें, बाकी ना पढ़ें। लेकिन हाँ, अगर आपको सीखना है तो इसमें बहुत कुछ आपका मिस हो जाएगा, याद रखिएगा, अगर आपने नहीं देखा तो। ये तो अभी क्वेश्चन आया था, दिखाया ही था मैं आपको। मुझे लगता है कहानी खत्म हो गई, डन हो गया। किसी को कोई डाउट है, कोई तकलीफ है तो मुझे बता देना, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, ठीक है भैया। और हाँ, आज का ये क्लास यहीं पे एंड होता है। आप लोगों के लिए एक स्पेशली ऑफर है, अभी एक नया बैच एप्लीकेशन और यूट्यूब पर भी आया है। ये ऑफर लिमिटेड पीरियड के लिए है, जिसमें हम एक नया बैच लॉन्च किए। आप सभी को पता है कि नहीं, क्वालिटी बैच, क्वालिटी बैच जिसके यूट्यूब पे डेमो आना शुरू हो गए हैं, ठीक है, डेमो आना शुरू हो गए। अगर आप इनका फुल पैकेज चाहते हैं, कम समय में अच्छे से पढ़ना चाहते हैं, तो इनको हम पूरा छः महीना का जो चार्ज आपके लिए देते हैं वो ट्रिपल नाइन होता है। लेकिन इस समय ऑफर में हम आपको क्वालिटी बैच ओनली और ओनली फोर डबल नाइन में दे रहे हैं। और ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ दो सौ बच्चों के लिए होगा। किसके लिए? दो सौ बच्चा पार्टी के लिए होगा, सिर्फ दो सौ, ठीक है भैया। तो इस एक बैच में जो बच्चे जुड़ेंगे वो 550 बच्चे रहेंगे टोटल। 550 बच्चों में 200 बच्चों को ऑफर मिलेगा। अगर आप चाहते हैं तो बहुत जल्दी इसको एनरोल कर लीजिए। जैसे अभी आपने पूरा वीडियो देखा, बिल्कुल ऐसे कंटेंट आपको मिलेगा, बेहतरीन तरीके से आप सीख पाएंगे। इनकी जो वैलिडिटी होगी वो छः महीना होगी। क्या होगी? 180 दिन वैलिड होगा। क्लास कभी भी देखें, किसी भी समय पढ़ें, कितना भी पढ़ें। हो सकता है आप इसे अगर एप्लीकेशन में देख रहे हैं तो ये आपके काम का नहीं, आप ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं। हाँ, अलग अलग ऑफर अलग अलग टाइम पे होता है। इस कोर्स को कुछ बच्चों ने ट्रिपल नाइन में भी लिया होगा तो वो गाली नहीं देंगे कि आपने हमको काहे इतने में दिया था। सिचुएशन अलग अलग होती है। PVR Study को चलाने में आपका बहुत बड़ा योगदान है जिन लोगों ने इतने में लिया है। कुछ बच्चों ने इस कोर्स को एक आध महीने के लिए टू डबल नाइन में लिया होगा, कुछ बच्चों ने इसको तीन हज़ार में भी लिया होगा। तो अलग अलग समय पे अलग अलग ऑफर होता है, समझ रहे हो। आईफोन जब नया नया लॉन्च होता है तो लोग उसको डेढ़ लाख का भी लेते हैं। तीन साल बाद वही आईफोन इलेवन देखोगे तो अस्सी हज़ार, पचास हज़ार का भी हो जाएगा, समझ रहे हो? तो चीज़ें अलग अलग स्थितियों पे बदलती रहती हैं, इस पर आपका जो है बहस करना कोई मतलब का नहीं है, ठीक है? PVR Study एप्लीकेशन में या यूट्यूब पर आपको नंबर तो दिए होंगे, उन पर आप संपर्क कर लीजिएगा, या फिर आप इस नंबर पर भी संपर्क कर सकते हैं, ठीक है? इस पे आप किसी भी यूपीआई से भी पे करके व्हाट्सएप पे रसीद भेज देंगे जल्दी से जल्दी, जिसको आ, मतलब जिससे आपको ऑफर में बहुत जल्दी इनरोल कर दिया जाए, ठीक है? जो आपने वीडियो देखा ऐसे बिल्कुल क्लास मिलेगी, पूरी क्लास मिलेगी, हर एक क्लास में ये बात मैं नहीं बताऊंगा। और इस ऑफर का जो लास्ट डेट है अभी प्रेजेंट टाइम में जो चल रहा है वो 25 दिसंबर है, 25 दिसंबर 2022। इसका स्क्रीनशॉट लेके भेज देना, ये 25 दिसंबर है, ठीक है? ठीक है भैया, तो बहुत बहुत thank you आप सबको ही को दिल से धन्यवाद। हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार, सिर्फ एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। और उम्मीद है कि आज आपने जितना पढ़ाया सीख गए होंगे, है ना? कमेंट करके यस बोलना। अगर आप इसे यूट्यूब पर या फेसबुक पर डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो शेयर जरूर करें। और अगर आपने पैकेज ले लिया है तो आप बहुत भाग्यशाली हैं, अब नोट्स बनाना शुरू कर दीजिए और सारे पार्ट्स ईमानदारी से पढ़िए, इधर उधर तीन पाँच मत करिए। यूट्यूब पर, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर रील देख देख करके अपनी ज़िंदगी बर्बाद मत करिए। आजकल लोग कच्चा बादाम पक्का बादाम देखने के चक्कर में ना अपनी ज़िंदगी सड़ा टमाटर बना ले रहे हैं। समझ गए ना मैं क्या कहना चाहता हूँ? कच्चा पक्का बादाम का मतलब क्या देखते हैं? वायरल हुआ था ना कच्चा बादाम, क्या दिखा था उस बादाम में? सबको पता है कि मतलब जिसका गाना था, जो गाया था, उसका कहीं नाम निशान नहीं था, लेकिन बादाम की जगह कुछ और वायरल हो गया। तो फिलहाल आप समझ गए होंगे, उम्मीद है आप समझदार हैं, इससे ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप समझ गए और इसे यूट्यूब पे देख पा रहे हैं तो कमेंट करके बताना कि हाँ हम क्या कहना चाहते हैं। Thank you.